तो अभी हम डिस्कस करेंगे rust में closure क्या होता है। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक न्यू फाइल बनाते हैं जिसका नाम हम यहाँ पे रख देंगे thirty five underscore closure dot R S और इंटर कर देंगे। तो ये हमारा एक न्यू फाइल बन जाएगा rust में closure के लिए। तो अब हम देखते हैं कि closure होता है क्या। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक हम मेन फंक्शन बना लेते हैं और अब हम क्या करते हैं कि closure समझते हैं। तो देखो, जब भी हम फंक्शन बनाते हैं तो उसको मेन फंक्शन के बाहर बनाते हैं। तो closure क्या होता है? closure जो होता है वो एक तरह का फंक्शन ही होता है जिसको हम मेन फंक्शन के अंदर बनाते हैं और उसको हम फंक्शन के जैसा यूज करते हैं, ठीक है। उसका ऑलमोस्ट जो भी सिंटैक्स होता है वो हमारा फंक्शन के जैसे ही होता है, बस उसको मेन फंक्शन में बनाते हैं और उसको हम कॉल भी कर सकते हैं। तो बहुत ही ईजी होता है closure, तो बना के देखें। तो closure बनाने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ता है, एक वेरिएबल बनाना पड़ता है और उसका नेमिंग कर देते हैं। तो उसका नेमिंग हम सिंपली कर देते हैं एक्स, ठीक है। और उसका क्या करेंगे, इक्वल्स देने के बाद हम यहाँ पे ये मॉड जैसा जो साइन वो दे देंगे, जो उसका हम क्या करेंगे, सिंपली कर देंगे कि अगर हम इसमें हम इसका इनपुट दे देंगे तो हम क्या कर देंगे, इसमें लिख देंगे आई और उसका हम सिंपली डेटा टाइप बता देंगे आई थर्टी टू, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, एक और ये मॉड तरह का जो साइन है उसको हम दे देंगे और उसके बाद क्या करेंगे, सिंपल हम यहाँ पे ये, ये साइन दे देंगे और उसके बाद सिंपल हम यहाँ एक नॉर्मल सा ब्रैकेट देंगे और अब हम यहाँ पे सिंपली इसको कैलकुलेट कर देंगे। तो कैलकुलेट करने के लिए जो वैल्यू हम ले रहे हैं उसको हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे हम कर देंगे आई, आई इंटू टेन कर देंगे और यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे सेमी कॉलन दे देंगे। अब हम करेंगे ये कि इसको हम कॉल करके देखेंगे, तो प्रिंट एल एन करेंगे और प्रिंट एल एन के अंदर ये जो हम closure बनाए इसको हम कॉल करेंगे तो उसका नाम टाइप कर देंगे और यहाँ पे हम पैरेंथेसिस दे देंगे और यहाँ पे कुछ वैल्यू दे देते हैं जैसे कि ट्वेल्व। और उसका करेंगे ये कि हम यहाँ पे लास्ट में सेमी कॉलन दे देंगे। यहाँ पे सेमी कॉलन देने के बाद हम इसको रन कर देंगे। तो यहाँ पे हम सेमी कॉलन दे देते और उसके बाद हम यहाँ से इसको क्लिक करके रन करेंगे। तो इसको जैसे हम यहाँ पे रन करेंगे तो ये हमारा एक छोटा सा एरर थ्रो कर रहा है। यहाँ पे एरर ये थ्रो कर रहा है कि हम यहाँ पे एरो तो दे दिए बट इसका डेटा टाइप यहाँ पे डिक्लेयर नहीं किया, तो हमको data type I thirty two declare करना पड़ेगा और उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करके रन करेंगे तो ये रन हो जाएगा और ये हमारे यहाँ पे हंड्रेड एंड ट्वेंटी को ये प्रिंट कर देगा। तो ये यहाँ पे हो क्या रहा, सबसे पहले क्या किया कि हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाए और उस वेरिएबल के अंदर हम यहाँ पे एक closure को स्टोर कर लिए। तो यहाँ पे closure क्या होता है, closure एक फंक्शन ही होता है, एक तरह का फंक्शन होता है, ठीक है, जिसका सिंटैक्स बहुत छोटा होता है और उस फंक्शन को बेसिकली हम एक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं और उसको हम मेन फंक्शन के अंदर बना सकते हैं। तो क्या किए कि हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाए जिसका नाम हम यहाँ पे एक्स रखे, इक्वल्स देने के बाद एक हम यहाँ पे मॉड जैसा साइन दिए और उसके अंदर हम बता दिए कि जो भी हमारा closure होने वाला है इसमें हम जो वैल्यू लेने वाले वो हमारे आई होगा जिसका टाइप होगा आई थर्टी टू, मतलब कि एक हम यहाँ पे वैल्यू लेने वाले तो सिंपली हम जैसे फंक्शन में पैरामीटर देते उस तरह हम इसका पैरामीटर दे दिए। क्या किया कि उसका नेमिंग करके उसका हम यहाँ पे टाइप यहाँ पे हम उसका डिक्लेयर कर दिए कि वो कौन सा टाइप का होने वाला है। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए कि वो रिटर्न जैसे फंक्शन कराते उस तरह हम यहाँ पे सिंपली इसको रिटर्न करा दिए और उसका यहाँ पे हम ब्रैकेट देने के बाद उसका यहाँ पे हम कैलकुलेशन करा लिए। तो इस तरह से करा उसका सिंपली हम क्या किए कि इसको हम प्रिंट एलन में कॉल भी कर लिए। तो ये इस तरह से हम closure बना सकते हैं। ये तो था हमारा पहला तरीका। एक और तरीका से हम closure बना सकते हैं वो ये है कि सिंपली हम यहाँ पे करेंगे ये कि इसको रेप्लिकेट कर लेंगे। यहाँ पे हम इस वेरिएबल का जो नेम है उसको हम चेंज कर देंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि हम इसका डेटा जो भी ये हमारा यहाँ पे पैरामीटर लेता होगा उसका नेम तो कर देंगे, बट उसका हम यहाँ पे डेटा टाइप डिक्लेयर नहीं करेंगे कौन सा डेटा टाइप लेगा। और यहाँ पे इसका जो रिटर्न टाइप है वो रिटर्न टाइप भी हम यहाँ पे डिक्लेयर नहीं करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, सिंपली बस यही हम यहाँ पे सिंटैक्स इसका जो है वो कर देंगे और सेम रहने देंगे। और वो क्या करता हूँ ये जो आई लेता है वो आई से हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर देता हूँ। और उसका क्या करेंगे जो कि यहाँ पे हमारा प्रिंट हो रहा था उसको हम यहाँ पे y कॉल कर देंगे और, और कुछ नहीं करेंगे, y यहाँ पे कॉल कर देंगे। और उसके बाद हम यहाँ से रन करेंगे तो ये क्या करेगा, ये हमारा कैलकुलेट कर देगा। पहले जो हमारा कॉल हुआ, पहला जो closure था उसका 120 को प्रिंट किया और जो दूसरा closure है वहाँ पे 1200 को यहाँ पे ये प्रिंट किया। ये दोनों closure, ये पहला closure बनाने का ये तरीका, दूसरा closure बनाने का ये तरीका। फर्स्ट में क्या किया कि हम उसका डेटा टाइप डिक्लेयर कर दिए, उसका रिटर्न टाइप हम डिक्लेयर कर दिए कि ये डेटा टाइप का जो हमारा वेरिएबल होगा वो होगा और ये डेटा टाइप का ये वैल्यू को रिटर्न करेगा। दूसरा में क्या किया कि हम यहाँ पे सिंपली एक हम यहाँ पे पैरामीटर ले रहे, इसका कोई डेटा टाइप हमने डिक्लेयर किया कि कौन सा टाइप का पैरामीटर लेगा और कौन सा टाइप का वो रिटर्न करेगा। तो सेम होता है, ये फंक्शन के जैसा ही होता है, जैसा हम फंक्शन में बनाते हैं उसी तरह हम closure को भी बनाते हैं, बस इसका सिंटैक्स ईजी होता है और इसको हम मेन फंक्शन में बनाते हैं। जिस तरह से हम फंक्शन को कॉल कर सकते हैं उसी तरह हम इस closure को भी कॉल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे देख चुके हैं कि हम closure बनाते कैसे, closure को हम कॉल कैसे करते हैं। तो इस ये हमारे एक तरह का फंक्शन ही होता है जिसको हम सिंपली मेन फंक्शन में बनाते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया होगा, जो भी कोड लेकर डाउनलोड कर लेना। और इसका नोट्स नहीं बनाया हुआ क्योंकि बहुत छोटा सा सिंटैक्स ही था एक तरह से closure. सो यही था closure होता है rust में। So thanks for watching my video.